नमस्कार, आदर्श शिक्षण संस्थान की ऑनलाइन क्लास में आप सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज हम कक्षा षष्ठी विषय सामाजिक अध्ययन भाग इतिहास इतिहास का अध्याय तीन, आरंभिक नगर, इसका ये जो वीडियो है वो अंतिम वीडियो है आज का। आज हम सभ्यता के अंत का रहस्य जानेंगे, जैसे कि हमने पहले पढ़ा कि सैंतालीस सौ साल पहले सभ्यता का विकास हुआ और आज हम सभ्यता के अंत का रहस्य लगभग 3900 साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिला। यानी कि हम 3900 साल पहले देखें तो एक बहुत बड़ा बदलाव हमको देखने को मिला। अचानक लोगों ने इन नगरों को मतलब छोड़ दिया। लेखन है, मोहर है और जो बाटों का प्रयोग बंद हो गया और दूर दूर से दूर दूर से कच्चे माल का आयात भी काफ़ी कम हो गया और मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लगे। जल निकास जो प्रणाली है वो भी नष्ट हो गई और सड़कों पर भी मतलब झुंगी नुमा घर बनाए जाने लगे। यह सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं। अब सब विद्वानों का अलग अलग मत है। जो कुछ विद्वान हैं उनका कहना है, उनका मत है कि नदियाँ सूख गई होगी। कुछ कह रहे हैं कि भाई नदियाँ सूख गई होगी तो इसलिए हो सकता है, और कुछ का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया इसलिए वहाँ जो है सभ्यता है वो उस, उसका अंत हो गया। तो ये भी कारण हो सकता है कि ईंटें पकाने के लिए ईंधन की ज़रूरत पड़ती थी, ये भी हो सकता है सभ्यता के अंत का कारण। और इसके अलावा मवेशियों के लिए, मवेशियों के बड़े-बड़े झुंडों से चारागाह और घास वाले मैदान समाप्त हो गए होंगे, ये भी कारण हो सकता है। और कुछ इलाकों में बाढ़ आ गई होगी तो बाढ़ आने के कारण भी सभ्यता का अंत हो सकता है। लेकिन इन कारणों से ये स्पष्ट नहीं हो पाता कि सभी नगरों का अंत कैसे हो गया। ये जो कारण है, लेकिन ये भी कारण स्पष्ट नहीं है कि सब नगरों का अंत कैसे हो गया, क्योंकि बाढ़ और नदियों के सूखने का जो असर है वो तो कुछ ही इलाकों में हो, हो मतलब हुआ होगा। ये जो बाढ़ है, नदियां हैं, पूरे पूरे इलाकों में तो आई नहीं होगी, यानी कुछ ही इलाकों में आई होगी, ऐसा मानना है। ऐसा लगता है कि शासकों का जो नियंत्रण है वो भी समाप्त हो गया। जो भी हुआ हो, परिवर्तन का असर जो है बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान के सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गई थी।
कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नई और छोटी बस्तियों में जाकर बस गए। यानी भी आधुनिक जो पाकिस्तान है, उसके सिंध और पंजाब की बस्तियाँ तो उजड़ गई थी और कहीं से लोग मतलब कई सारे जो लोग थे वो पूर्व और दक्षिण के इलाकों में मतलब नई और छोटी बस्तियों में जाकर मतलब रहने लगे। और इसके लगभग एक हज़ार चार सौ साल बाद नए नगरों का विकास होने लगा। नए नगरों का विकास हुआ। उन नए नगरों के बारे में हम अध्याय पाँच और आठ में आगे पढ़ेंगे। अब हम एक और नई जानकारी जानते हैं, जैसे नील नदी। नील नदी के किनारे मिस्र की सभ्यता का विकास हुआ था और ये नील नदी जो है ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है और इसके किनारे मिस्र की सभ्यता का विकास हुआ। ये जो मिस्र की सभ्यता है ये भी हमारी सिंधु सरस्वती सभ्यता की समकालीन है और इसमें ये जो नील नदी है ये दुनिया की सबसे लंबी नदी है। यानी इस नदी के आसपास वाले इलाकों को छोड़कर मिस्र का अधिकांश जो भाग है वो रेगिस्तानी है और लगभग पाँच हजार साल पहले मिस्र में शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी और हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी जो सेनाएँ हो वो दूर दूर तक वो भेजी उन्होंने और इन्होंने मतलब बड़े बड़े मकबरे बनवाए जिन्हें पिरामिड के नाम से मतलब जाना जाता है। जो पिरामिड है ये राजाओं ने अपने लिए मकबरे बनवाए और इनको बाद में पिरामिड के नाम से जाना जाता था। और राजाओं के मरने पर उनके शवों को इन्हीं पिरामिडों में दफना कर सुरक्षित मतलब रखा जाता था और इन शवों को मम्मी कहा जाता है। और इनके शवों के साथ ही और भी मतलब अनेक चीज़ें दफनाई जाती थी। इनमें जैसे खाद्यान्न, पेय वस्त्र, गहने, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार और जानवर शामिल है। कभी कभी शवों के साथ उनके सेवक और सेविकाओं को भी दफना दिया जाता था। दुनिया के इतिहास में शवों को दफनाने की परंपरा देखते हुए मिस्र में सबसे ज़्यादा धन दौलत खर्च किया जाता था। यानी कि अगर अपन दुनिया में देखें, शवों के दफनाने की परंपरा की दृष्टि से देखें तो मिस्र में सबसे अधिक खर्च, धन दौलत जो है सबसे अधिक खर्च किया जाता था शवों पर। तो भैया बहनों, मिस्र की सभ्यता के बारे में हमने जाना और इसी के साथ में हमारा जो ये अध्याय है आरंभिक नगर, ये समाप्त होता है। और इस अध्याय के जो प्रश्नोत्तर है वो मैंने पीडीएफ के माध्यम से आपको पहले भिजवा दिए हैं, तो आप उसको कॉपी में सुंदर लिखावट के साथ में इसको कर लीजिएगा।